नमस्कार दोस्तों, जय माता दी, जय माता लक्ष्मी। सबसे पहले मैं अपने सभी प्रिय दर्शकों को धन्यवाद देना चाहता हूं कि जो आप लोग मेरे साथ इतने प्यार से स्नेह लगा करके मेरे साथ जुड़े हुए और आज मैं जो भी हूं बस आप लोगों की दुआ है और आप लोगों का प्रेम और आप लोगों का प्यार है। इसलिए मैं आप लोगों के सेहत में चार चांद लगाने के लिए हर बार एक से बढ़कर के एक से मैं खास कुछ ऐसी जड़ी बूटी वनस्पतियों के बारे में लाता रहता हूँ। और आज का मैं जिस मैं वनस्पति के बारे में बात करने वाला हूँ, इस वनस्पति के बारे में हर कोई लगभग जानता ही होगा, लेकिन खास तरीके से अगर आपका बचपन ग्रामीण से जुड़ा हुआ है या बचपन गांव में बीता हुआ होगा तो अवश्य आप इसके बारे में बहुत ही अच्छे से रूबरू होंगे। ध्यान से आपको थोड़ा देख लीजिए, पहचान लीजिए जो आपको स्क्रीन पर पौधा दिखाई दे रहा है वनस्पति। कुछ लोग इसे घास फूस भी कहते हैं। ऐसे ठीक है घास फूस है, लेकिन ये घास फूस जो हमारे घर के आसपास खेतों खलिहानों में, बाग बगीचों में, रोड के किनारे पाए जाते हैं, वो घास फूस समझकर उखाड़ उखाड़ कर फेंक देते। आज तक यही करते आ रहे थे, लेकिन शायद नहीं पता होता कि उन घास फूसों में से कुछ ऐसे भी हमारे कुछ ऐसे घास होते हैं, कुछ ऐसे वनस्पति होते हैं जो अनेक प्रकार के रोगों को खत्म करने की क्षमता रखते हैं। जिनमें से आज का मैं जिस वनस्पति के बारे में, जिस घास फूस के बारे में बात करने वाला हूँ, उसको हम लोग तो रसभरी के नाम से जानते हैं और हमारे इस ग्रामीण एरिया में लोग को मोकैचा के नाम से जानते हैं। अब पता नहीं आपके यहाँ पर इसे किस नाम से जाना जाता है। वैसे यह जो रसभरी है बहुत ही मीठा लगता है, यदि आपने खाया होगा तो अवश्य इसके बारे में बहुत ही अच्छे से जानता होंगे। ये एक दिव्य औषधि है, इसको आपने बचपन में खाया है लेकिन इसके फायदे नहीं जानते थे, तो स्वाद में अच्छा लगता था, इसकी वजह से मैंने खाया है। तो फलों को खाने का तो इसका फायदा है ही है, साथ ही साथ में इसके पत्तों में भी बहुत ही ज़बरदस्त कुछ ऐसे औषधि गुण पाए जाते हैं जो हम सभी को सेवन करना चाहिए। इसलिए ये जो रसभरी का पौधा है इसके बारे में अच्छे से ज्ञात होना चाहिए। पहले नहीं पता था, खेलते थे, तोड़ करके खाते थे, लेकिन उस समय इसके फायदे के बारे में नहीं पता था। लेकिन आज मैं आप लोगों को जो मैं फायदे में बताऊंगा ना, अनेक प्रकार के बीमारियों का खत्म कर देगा बिल्कुल ही। तो सबसे ज़रूरी है इसका पहचान करना, क्योंकि कुछ लोग हो सके नहीं जानते होंगे कि इसको कैसे पहचान करते हैं। इसका जो फल होता है मार्केट में मिलता भी है। अगर आप उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिला से जानते होंगे या गोरखपुर को जानते होंगे तो वहाँ पर मैंने देखा है काफ़ी मात्रा में बेचते हुए इस रसभरी को, और भी अन्य मार्केट में भी इसको मैंने देखा है बेचते हुए, और लोग खरीदते भी हैं किलो के हिसाब से।
तो इसका पहचान करना बहुत ही ज़रूरी है। देखिए, इसका जो पत्ता होता है भालाकार के आकार का होता है, ठीक है, थोड़ा सा खुरदुरा होता है, हल्का सा, छोटे छोटे, कोई बहुत खास बड़े पत्ते नहीं होते। और मुश्किल से डेढ़ से दो फुट ढाई फुट तक ये पौधा जाता है। कुछ पौधे एक फुट डेढ़ फुट में ही अच्छे खासे पकने लगते हैं, कुछ पौधे बड़े भी हो जाते हैं। तो ये लगभग जो तीन फुट तक मैक्सिमम में पौधे जाते हैं, और छोटे रहते हैं तो एक फुट में भी फल लगने तैयार हो जाते हैं। ये डिपेंड करता है कि किस जगह की कैसी ज़मीन है। और यदि आप गांव में रहते होंगे तो इसके बारे में तो मुझे कोई खास बताने की ज़रूरत नहीं है पौधा पहचानने का, आप भली बात से इसे पहचान लेते होंगे। और जनवरी में ये फल जो है, इसका फल जो पकना शुरू हो जाता है, क्योंकि अधिकतर यदि सरसों के खेतों में, गन्ने के खेतों में ये जो है रसभरी का पौधा ऑटोमेटिक अपने आप ही उगता है, इसको बोने की ज़रूरत नहीं होती है। तो आप जो अगर रसभरी का पौधा कहीं पर भी दिख जाता तो उसको खाइएगा, ठीक है, लेकिन इसके जो चमत्कारी उपाय है सही तरीके से थोड़े से इस्तेमाल करते हैं तो और भी साथ साथ कई सारी बीमारियां खत्म हो सकती हैं। शुरुआत में जो इसका फली रहता है हरा रहता है, ठीक है, इसका जो फली लगता है तो हरा रहता है, एक छिलका रहता है उसके अंदर, उस छिलका पतला सा छिलका रहता है हरा रंग का, और उसको हटाएंगे तो क्या होता है कि अंदर एक हरा सा गोलाकार जो है एक छोटा सा रहता है। और उसको यदि उसको यदि कच्चा खाते हैं ना तो बहुत ही कड़वा लगता है, तीखा लगता है, ठीक है, तो कड़वा लगता है तो उसको तो खा नहीं सकते। जब ये पक जाता है तब खट्टा मीठा कुछ इतने मीठे लगते हैं, स्वादिष्ट लगते हैं, वाह वाह क्या मज़ा आ जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से पहचान तो आप कर सकते हैं, आपको स्क्रीन पर वैसे दिखाई भी दे रहा होगा। गाँव में कहीं कहीं पर इसे चिरपोटी के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। इसको उत्तर प्रदेश में कुछ जगह पर जो पटपोटनी के नाम से जाना जाता है। तो अलग-अलग जगह पर जो है अलग-अलग नाम से जाने जाते हैं। तो चलिए हम लोग समझ लेते हैं आखिर इसमें क्या-क्या चीज़ पाए जाते हैं जिसके वजह से ये हमारे शरीर के लिए इतने ज़्यादा फायदेमंद होता है। यदि देखा जाए तो इसके पत्तों में, इसके फलों में calcium, phosphorus, iron, vitamin A, vitamin C, यहाँ तक कि कैलोरी की मात्रा कम होती है, कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करने में राहत देता है, डायबिटीज़ को कंट्रोल कर सकता है, लीवर को स्ट्रांग कर सकता है, डाइजेस्टिव सिस्टम को स्ट्रांग कर सकता है। ऐसी अनेक प्रकार की बीमारियां हैं, आपका पेट संबंधी समस्याओं को ख़त्म कर सकता है। लेकिन तरीका जानना चाहिए ना किस तरीके से उपाय करना, क्योंकि हर समय पके हुए तो फिर फल नहीं मिल सकते, लेकिन आपको पत्ते बहुत ही आसानी से मिल सकते हैं, क्योंकि एक वृक्ष में, एक पेड़ में जो कुछ फल, बहुत सारे फल लगे होते हैं, लेकिन कुछ ही बस पके रहते थे हमेशा, आपको तो पके हुए नहीं मिल सकते हैं। लेकिन अगर पके हुए फल मिलते हैं तो आप उसको सुबह सेवन जरूर करना चाहिए, ठीक है। तो हम लोगों को ये समझना ज़रूरी होता है कि यह कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है। ये भी तो क्योंकि कई प्रकार के होते हैं, तो खास तरीके से तीन प्रकार के होते हैं।
पहला जो रसभरी है उसको देसी रसभरी के नाम से जाना जाता है। इसका यदि रंग जो देखा जाए, जब पकता है तो इसका रंग जो हल्का पीला रंग होता है। वैसे कच्चा रहता है तो सब हरे ही रहते हैं, लेकिन जब ये थोड़ा सा पक जाता है तो इसका रंग जो है हल्का पीला होता है और थोड़ा सा खट्टापन का स्वाद आता है। अच्छा, इसमें खट्टापन के स्वाद से इसमें विटामिन सी पाया जाता है और नींबू से अच्छा इसमें विटामिन सी की मात्रा पाई जाती है। और विटामिन सी मतलब आँख संबंधी समस्याओं के लिए भी जबरदस्त कारक होता है, क्योंकि विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है, ठीक है। और विटामिन ए भी इसमें पाया जाता है, तो रतौंधी के लिए, आंखों संबंधी के लिए अनेक प्रकार के ऐसे फायदे हो सकते हैं, ठीक है। स्कर्वी या इम्यूनिटी सिस्टम की जो है अच्छी खासी प्रवाह करता है। दूसरा नंबर का जो यह, दूसरा इसका जो प्रकार है, दूसरा रसभरी है, वह डिस्को रसभरी। नाम से ही पता चला है डिस्को रसभरी। इसका स्वाद यदि देखा जाए तो खट्टा मीठा मिला करके रहता है, ठीक है। और इसका रंग जो पकने पर जो नारंगी रंग का होता है। और तीसरा जो रसभरी है वह है कौशल रसभरी। यह बिल्कुल ही जो है मीठा होता है और नारंगी से भी थोड़ा सा रेड टाइप का हो जाता है। और ये बहुत ही मतलब ये सबसे फर्स्ट क्वालिटी की रसभरी है। इसका साइज में भी काफ़ी इन दोनों रसभरी से बड़ा होता है, मस्त खाने में मज़ा आ जाता है, ठीक है। जब इसके छिलके सूख जाते हैं तब इसके अंदर का खाने में गजब स्वादिष्ट लगता है, ठीक है। वैसे जनवरी के सीज़न में पकते हैं और उसमें आपको ऐसे ठंड आने वाली है और दिसंबर नवंबर चल रहा है, दिसंबर जनवरी में जो है आपको दिसंबर जनवरी में फल इसके पकना शुरू हो जाते हैं और मिलना शुरू हो जाते हैं। तो आखिर इसका किस तरीके से यूज करना है, कैसे इसका उपाय करना है, इन सब चीज़ों को जानना बेहद ही ज़रूरी होता है। सबसे पहला नंबर का उपाय है कि यह आपके पेट संबंधी समस्याओं को ख़त्म करेगा। पेट संबंधी समस्या सबसे बड़ी गड़बड़ी होती है, किसी का भी भूख किसी को नहीं लगती या किसी को भूख बहुत ज़्यादा लगती है, तो यदि आप इसका सेवन करते हैं तो इसको कंट्रोल कर देता है। साथ ही साथ आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को बहुत ही अच्छा कर देता है, मतलब आपकी पाचन क्षमता के जो है अच्छा कर देता है। एक्चुअली जब इसका हम सेवन करते हैं, इसके यदि फलों को खाते हैं, जो रसभरी है इसको सेवन करते हैं, तो खाने मात्र से क्या होता है कि हमारे लीवर को उत्तेजित करता है, एक्साइटेड करता है और वह लीवर जो पित्त स्रावित करता है, और जब पित्त जितना ही अच्छा स्रावित करता है उतना ही अच्छा हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम, अर्थात उतना ही अच्छा कोई भी भोजन करते हैं तो पचता है। और जब आपकी पाचन क्षमता सही रहेगी तो आपको कोई भी रोग जो है नहीं हो सकता है, ठीक है। सब कुछ सही रहता है, आपका पेट साफ रहेगा। जब आपका पेट साफ तो सब बीमारी साफ, ठीक है। तो आपको कैसे सेवन करना है इन सब चीज़ों को भी जानना जरूरी। या तो आप इसके पत्तों का काढ़ा ले लीजिए, पी लीजिए, या आपको रसभरी अगर मिल जाते हैं तो सुबह सुबह 10 12 20 अपने इच्छा अनुसार 10-15 खा सकते हैं, नुकसान नहीं करता है, बहुत ही अच्छा लगता है, ठीक है। अगर हर रोज मिलता है तो आप रसभरी ही खा लीजिए खाली पेट सुबह में, या इसके पत्तों का रस या इसका काढ़ा बना करके आप पी सकते हैं। ज़्यादा नहीं, 4 से 5 चम्मच यदि इसके पत्तों का रस पीना तो पीजिए, काढ़ा जो 20 से 30 एम एल पीजिए, रसभरी अगर मिल जाते हैं तो 10 से 15 रसभरी ले सकते हैं, ठीक है।
तो अगर आपको डायबिटीज की भी समस्या है तो डायबिटीज में भी यह काफ़ी अच्छा कंट्रोल करता है, ठीक है। डायबिटीज में जो इसके पके फल को खा लीजिए या इसके काढ़ा को पीने मात्र से, दिन भर में एक बार ही पीना है, ठीक है, ज़्यादा नहीं पीना है, ठीक है। ये थोड़ा सा अगर काढ़ा पीते हैं तो थोड़ा सा कड़वा लगता है, ओके। तो बाकी आपके डायबिटीज को भी क्या करता है, कंट्रोल करता है। अच्छा देखो, ये सबसे ज़बरदस्त कारक होता है वेट लॉस में, मतलब आपके शरीर में मोटापा बढ़ गया, चर्बी ज़्यादा हो गया, तो ये जो रसभरी का पत्ता है, रसभरी का जो फल है, इसमें कैलोरी की मात्रा बहुत कम होती है और ये कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करता है। जो खराब कोलेस्ट्रॉल रहता है उसको निकाल करके फेंक देता है, हटा देता है। इसमें कैलोरी की मात्रा कम होती है, जिसके वजह से क्या होता है कि आपके शरीर में फैटी जो रहता है, जो चर्बी रहता है, उसको कंट्रोल करने में बहुत ही अच्छा कारक होता है और आपका मोटापा जो है कम। अगला नंबर का कारक होता है ये पीलिया में भी अच्छा खासा परिणाम देता है, क्योंकि पीलिया में जो है इसके पत्तियों का रस लेना है। पीलिया में भी कैसे थोड़ा इसको काढ़ा नहीं सेवन करना है पीलिया रस में। पीलिया में आपको क्या करना है, इसके पत्तियों को पीस करके आपको तीन से चार चम्मच रस, ठीक है, तीन से चार चम्मच आप इसका रस निकाल लीजिए और पानी के साथ वैसे ही पी जाइए। लगातार यदि आप चार से पाँच दिनों तक सेवन कर लेते हैं तो आपको पीलिया में राहत देखने को अवश्य मिलती है। अगर स्टार्टिंग स्टेज में रहता तो पीलिया तो ख़त्म हो जाती है, लेकिन अगर गंभीर समस्या तो हो सके सात दिन भी या दस दिन भी सेवन करना पड़ सकता है। इससे आपको पीलिया में हंड्रेड परसेंट राहत मिलती ही मिलती है। अच्छा, इस रसभरी के पत्तों में, रसभरी के फलों में एंटीऑक्सीडेंट की गुण पाए जाते हैं और एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाने की वजह से विटामिन सी भी अच्छी खासी मात्रा में पाई जाती है, विटामिन ई की भी पाई जाती है मात्रा में। इसमें कैलोरी की मात्रा कम होती है, जिसके वजह से क्या होता है कि इसको सेवन करने मात्र से आपकी बॉडी का जो इम्यूनिटी सिस्टम है, जो रोग प्रतिरोधक क्षमता जिसे बोलते हैं, रोगों से जो लड़ने वाली कैपेसिटी, जो आपके बॉडी का जो आर्मी है, सैनिक है, जो रोगों से लड़ते हैं, उनको यह मजबूत बना के रखता है, ठीक है। आपके शरीर में कोई बीमारी बाहरी नहीं प्रवेश करने देता, वह आते ही अपने खुद लड़ करके बाहर से बाहर हटा देंगे। लेकिन जब आप इसका सेवन करेंगे तब जो आपके बॉडी के सैनिक है, जो आर्मी है, जो सोल्जर है, उनको यदि मजबूत बना करके रखना है तो आपको इसका सेवन करना ही होगा। रसभरी, या तो आप इसके पत्तों का काढ़ा बना लीजिए या तो इसके पत्तों का रस, ज़्यादा नहीं। अगर आप इसके पत्तों को वैसे ही निगल सकते हैं तो बड़ी अच्छी बात है, बस वैसे ही लुगदी बनाइए और यूं ही खा जाइए तो भी आपके शरीर के लिए, सेहत के लिए अच्छा ही रहेगा, ठीक है। अगला नंबर की यदि बीमारी देखा जाए तो गठिया में भी यह कारगर सिद्ध होता है।
बट गठिया में कैसे क्या करना है, आप इसके काढ़े को पीना है। जब इसके आप काढ़े को पीते हैं तो इंटरनली मतलब अंदर से उसको कंट्रोल करता है, उसको ख़त्म करता है, वहाँ पर रहा देता है। तथा इसके पत्तियों को पीस करके, ठीक है, इसके पत्तियों को पीस करके आप वहाँ पर लेप करें। जहाँ पर भी आपको गठिया हुआ है, जिस जगह पर, उस जगह पर आपको लेप करना है। अच्छा, लेप आप जो जहाँ पर सूजन की समस्या है तो सूजन वाले जगह पर भी आप लगा सकते हैं। जोड़ों का दर्द होता है तो वहाँ पर भी आप इसका सूजन कर, वहाँ पर भी आप इसका लेप लगा सकते हैं। हर तरीके से कारगर सिद्ध होता है। साथ ही साथ यह त्वचा संबंधी बीमारियों में भी कारगर सिद्ध होता है। यदि आप इसका सेवन करते हैं तो आपकी जो त्वचा संबंधी जो बीमारियां रहती है, अंदर से खुजली होती है या एलर्जी की समस्या रहती है, तो वह भी धीरे धीरे क्या होता है, बिल्कुल ही जड़ से सफाया कर देता है। इस तरीके से अगर इसके रसभरी का फल देखा जाए, पत्तियों देखा जाए, इनके औषधि गुणों को देखा जाए, तो इतने ज़बरदस्त गुण है कि यह औषधि गुणों के खान है। इनमें अनेक प्रकार के बीमारियों को ख़त्म करने का एकमात्र जो है उपाय है। तो आप इसका सेवन अवश्य करें। अगर आप गांव से बिलोंग करते हो, शहर से बिलोंग करते हो, कहीं पर भी अगर आपको आ, कहीं दिख जाता है या कोई बेचता हुआ दिख जाता है तो आपको अवश्य खरीद कर लाना चाहिए और अपने घर परिवार के सभी सदस्यों को खिलाना चाहिए। हर सुबह अगर खाली पेट आप इसका सेवन करते हैं तो बड़ी ही अच्छी बात है। इसके पत्तों का या आपके अगर दरवाजे पर नहीं है या आपके कॉलोनी में नहीं है तो आप इसको गमले में ला करके आप लगा सकते हैं और इस रसभरी का सेवन अवश्य ही कर सकते हैं। ये रसभरी आपके सेहत में अवश्य ही चार चांद लगाएगा और आपके घर परिवार को हर तरीके से सुखी बना के रखेगा। मुझे पूरा उम्मीद है कि आप इस प्रकार के वीडियो को देखने में रुचि रखते हैं और इस प्रकार का ज्ञान लेना बहुत ही ज़रूरी आज हमारे सभी भारत भाइयों को, जो भी लोग भारत में रहते हैं उन भारतवासियों को इस प्रकार का ज्ञान रखना ज़रूरी है, क्योंकि आजकल दिन पर दिन जो है पैसे की कमी होती जा रही है और लोग जो है डॉक्टरी इलाज के लिए इधर उधर भागते रहते हैं, भटकते रहते हैं, लेकिन शायद उन्हें नहीं पता होता कि बस कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे होते हैं जो आपके छोटी सी बीमारी को यूं ही चुटकियों में ठीक कर देते हैं और उसके लिए भटकते रहते हैं। तो आप इस प्रकार के वीडियो को अपने तक ही सीमित नहीं रखिए, ये बहुत सारे ज्ञान वाली बातें होती हैं। इस वीडियो को आप अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिए ताकि ये सब ज्ञान की बातें और लोग भी और हमारे भारत भाइयों लोग को पता चल सके, ताकि वे लोग भी अपना घर पर इलाज करके अपने ढेर सारे रुपए बचा सकते हैं। तो चलिए आज के लिए मैं विदा लेता हूँ। अगले मैं वीडियो में आपके लिए एक बेस्ट एक कुछ ऐसी वनस्पतियों के बारे में लेकर आऊँगा। अगर आपको कोई ऐसा बात है कि आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कर दीजिएगा कि किस प्रकार के जड़ी बूटी का आप ज्ञान लेना चाहते हैं, वैसा भी अगर आप चाहिए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कर दीजिएगा।